पुज़र्गों नौजवान साथियों सबसे पहले तो मैं रिशी नगर के मेरे बड़े बुज़र्गों को मेरी मात्र शक्ति को नौजवान साथियों को छोटे भाईयों को हाथ जोड़के आप सब का करबा धन्यवाद भी करता हूं मेरे बुज़र्गों साथियों माताओं बेणों नौजवान भाईयों इलेक्शन में अब 29 दिन रह गएं 2005 से 2014 तक आपने अपने इस भाई को अपने बेटे को इस इलाके की सेवा करने का मौका दिया ये शहर जो एक गाउं की शकल में था ये शहर जिसमें ना सीवरेच था ना पीड़े का पाणी था ना बिजली की विवस्ता थी ना पार्क था ना पॉलिटेक्निक था ना स्टेडियम था ना कालेज था वो सारी चीजों का निर्मान मैंने और आपने मिल कर किया रिशी नगर का ये इलाका मेहनत कशों का इलाका और रिशी नगर का मेरे हृदय में मेरे दिल में तो विशेष थान है क्योंकि आपका प्रेम और आशिरवाद अच्छा समय आया, बुरा समय आया, मेरे साथ लगातार बना रहा और उसके लिए मैं विशेश तौर से रिशी नगर का शुक्र गुजार दूँए आपको याद है दस साल तक हर 90 में दिन पूरे कैथल के अंदर 31 वार्ड हैं लगबख 45 से 50 जलसे हम करते रिशी नगर में भी जलसे करती और मैं वहां एक-एक साथी से ये पूछता नगर पालिका के सदस्य हो या इलाके का कोई भी मेरी माता, बेहन, बुजर्ग साथी हो कि मुझे काम बता दीजे और माजी कई बार तो बारा-बारा, एक-एक, दो-दो बज़े तक वो चलता जो काम आप बताते में वो मौके पे मनजूर करता उसका एक करोड लगते, दो करोड लगते, वहीं अनाउंस कर देता नब्बे दिन के अंदर वो काम पूरा करता एक-एनवे में दिन फिर आपके पास हाजिर हो जाता दस साल तक इस शहर का सवरू बदलने में आपने मेरी मदद की आपने मुझे बताया बेटा ये हो सकता है किसी नौजवान साथी ने कहा भया, यहां पार्क नहीं है, यहां मौल नहीं है, यहां पॉलिटेकनिक नहीं है यहां सरकारी कॉलेज नहीं है यहां बड़ी ITI नहीं है यहां इंडोर स्टेडियम नहीं है यहां हमें फला फला और चीजों की जरूरत है और दीरे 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 दस वर्षों के अंतराल में उन सब चीजों का निर्मान किया है ये तो एक ऐसा जिला था माजी जहां DC का मकान भी नहीं था SP का मकान भी नहीं था District Judge और ADC का मकान भी नहीं था सब रेस्ट हाउसों के कबजा करे बैठे थे एक एक करके ये सारे निर्मान भी आपके भाई ने किये ताकि अफसर यहां से जाएं मत यहां रहें अपने भी बच्चों को लेकर आएं अच्छे से अच्छा स्कूल और कॉलेज बढ़ाएं दस साल अब बीट गए बीजेपी की सरकार को आए हुए आपके भाई ने तो कभी ये नहीं का आपके बेटे ने तो ये नहीं का कि ये काम नहीं हो सकता जो आपने मुझे काम बता दिया मुश्किल से मुश्किल कठिन से कठिन जो कोई नहीं कर सकता था वो आपके बेटे ने करके दिखा दिया आप दस साल से कौन है बीजेपी के लोग दस साल में यहां के MP MLA कभी रिशी नगर में जलसा करने आये हों तो आप बताओ अभी आपने देख देखे ना वो पूछने आये ना वो बताने आये ना वो कोई ग्रांट देने आये ना वो कोई सडक बनाने आये ना वो कोई पार्क बनाने आये ना वो कोई रोजगार धंदा पैदा करने आये उन्होंने जैसे बच्चे यहां अनुमान जी की शिव जी की फोटू बनवा लेते ना हाथ पे माजी बीजेपी वड़ोंने यहां खुदवा रख्या है मेरी तो चल दी को नी उन्होंने हाथ के उपर ऐसे ही खुदवा रख्या जो काम के लिए जाता है यहां तो अंदेनी ना गाउं में जलसा किया ना शेहर में जलसा किया ना कभी ग्रांट सेंक्शन की ना कुछ बनवाया कोई अगर भूला वटके उनके मकान तक चले गया तो अगले को जवाब मिलता है मेरी तो चाल दी को नी मैं आज आपसे कहता हूँ जो दस साल यही कहते रहे मेरी तो चाल दी को नी इब चुनाव किसलिए लड़ रहे हैं जब चल दी आई नी इब करेंगे क्या जब उनकी सरकार थी दिल्ली में हरियाना में अब तो आपकी क्रिपासे, लोगों की क्रिपासे, मालिक की क्रिपासे, भगवान की क्रिपासे, अब तो कांग्रेस की सरकार बढने लग रही है, इप तो उनकी सरकार ही चली गई, तो जिनकी सरकार में नहीं चल दी उनकी बगेर सरकार क्यों कर चलेगी, तो मैं आपसे हाथ जोड़के एकी बात कहने आया हूँ उन्होंने इस शेहर को माजी 25 साल पीछे ले जाके खड़ा कर दिया मेरा भाई ये कहने लग रहा था कि सीवरेज का पाणी पीने के पाणी के साथ आता है और तीन-तीन दिन आता रहता है पहले नहीं ऐसा कभी मैंने होने लिया सीवरेज ब्लोक हो गया जी किसी ने साफ करने नहीं आया यहां परिवार पहचान पत्तर के नाम पे कोई ऐसा घर नहीं जिससे हजारों रुपे की रिश्वत नहीं ली गई प्रोपर्टी आईडी के नाम पर कोई ऐसा घर इस शेहर में नहीं जो कई-कई महिने गेडे नहीं काटे और जिनसे रिश्वत नहीं ली गई बिज़ी के बिल अगर पंद्रह हजार आ गया बीस हजार आ गया पच्चिस हजार आ गया तो कोई ठीक करवाने वाड़ा नहीं है अगर डीसी और एसपी के पास काम पढ़ गया तो कोई करवाने वाड़ा नहीं है ये मेरी माताएं बेटी अगर इनका पेंशन के लिए अंगूठा थोड़ा हलका पढ़ गया तो हजारों रुपे की रिश्वत देनी पड़ी कोई सुनने वाड़ा नहीं है ये हर गर की कहानी अगर किसी बच्चे को रोजगार की जरूरत पढ़ गी तो रोजगार दिलवाने वाड़ा नहीं है मैं आज आपसे केवल इतना कहना चाहता हूँ हाथ जोड के मेरे बड़े बुज़र्गो मेरी माता हूँ बैणो नौजवान साथी हो बदलाव का समय फिर आया है और मैं आपसे कहने आया हूँ मैं ही शेहर का पुराना मिस्त्री हूँ मुझे सडक बनानी आती है सीवरे जाता है पीने का पानी बनाना आता है कालेज स्कूल बनाना आता है पॉलिटेक्निक बनाना आता है क्यों मैं यही काम करता है मैं आपसे एक ही अनुरोध करता हूँ किरिप्या करके एक एक कोट अपने महले की भी और अपने शेहर में जहां-जहां संबंध है दोस्त हैं, रिष्टदार हैं, मिलने वाड़े हैं, व्यवार वाड़े हैं एक एक वोट कॉंग्रेस पार्टी को और आपके इस अजीज को आपके भाई को दे कर इतने मतों से जिता कर भेजिए कि एक नया इतिहास बन जाए और आपके मिलके फिर अपने शेहर की सेवा पर और इस शेहर को जिनोंने पिछाड दिया है अपने कोई शेहर को इलाके को आगे ले जाके अपने जिले को फिर खड़ा करना है उसका रास्ता जो है, वो कांग्रेस पार्टी और रंदीप के अंदर से जाता है बस इसी सेवा की अनुरोद के साथ मैं मेरी वानी को विराम देता हूँ, आप सब को रामराब जैन धन्यवाद, बुजर्गों नौजवान साथियों, सबसे पहले तो मैं रिशी नगर के मेरे बड़े बुजर्गों को, मेरी मात्र शक्ति को, नौजवान साथियों को, छोटे धन्यवाद भी करता हूँ, आपका वंदन अभी नंदन भी करता हूँ, मेरे बुजर्गों, साथियों, माताओ, बेहनों, नौजवान भाईयों, इलेक्शन में अब 29 दिन रह गएं, 2005 से 2014 तक, आपने अपने इस भाई को, अपने बेटे को, इस इलाके की सेवा करने का मौक आदिया